Hello friends, welcome back to VUSport match preview. ये है WBBL का मैच नंबर सात जो कि होने वाला है मेलबर्न रेनेगेड्स बनाम एडिलेड स्ट्राइकर्स के सामने। ये मैच होने वाला है जंक्शन ओवल मेलबर्न में। और बात करें दोनों टीम्स की तो रेनेगेड्स अपना ओपनिंग गेम हार कर आ रहा है, छह गेम से हारा था और इस गेम में कोशिश करेंगे कि जीतेंगे, जबकि एडिलेड स्ट्राइकर्स ने एक रिकॉर्ड बनाया है अपनी गेम में। इन्होंने मेलबर्न स्टार्स के सामने बनाए 177 पर, उनको ऑल आउट कर दिया 29 पर और एक हिस्टोरिक विन इन्होंने हासिल करी है। दोनों टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें तो पिछले साल दो गेम्स खेले थे जिसमें से एक बार दोनों टीम्स जीती हैं एंड ओवरऑल 16 गेम्स खेली हैं और वहां पर भी 50-50% का विन रिकॉर्ड रहा है। बात कर लेते हैं दोनों टीम्स के प्रॉबेबल प्लेइंग 11 की, तो मेलबर्न रेनेगेड्स की प्लेइंग 11 आपके सामने है, कोई भी चेंजेस हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं। हेली मैथ्यूज का क्लिक होना इनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है अगर रेनेगेड्स को अच्छा करना है तो। बात करें एडिलेड स्ट्राइकर्स की तो इनकी भी काफी सेटल्ड लाइनअप है, इनकी बॉलिंग ने धुआं छोड़ दिया था और बेहतरीन परफॉर्मेंस दी थी इन्होंने पिछले गेम में भी। यहाँ पर उम्मीद करेंगे कि कैप्टन ताहलिया मैग्रा फिर से बरकरार रखे अपना ऑलराउंड शो और ओपनर्स केटी मैक और लॉरा वुल्फार्ट फिर से रन बनाए जमकर। बात करते हैं वेन्यू की तो जंक्शन ओवल मेलबर्न में ये मैच होने वाला है और पिछले पांच गेम जो यहाँ पर हुए हैं वहां पर एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर रहा है 173 का। यहाँ पर हम देखें दोस्तों तो टीम बैटिंग फर्स्ट पिछले पांच में से तीन बारी जीती है इस पर्टिकुलर वेन्यू पर और स्पिनर्स का यहाँ पर थोड़ा सा दबदबा रहा है। कुल मिलाकर पिछले तीन गेम में 35 विकेट गिरे हैं जिसमें से स्पिनर्स ने पिक करे हैं 21 विकेट्स। इस गेम में फिर से स्पिनर्स को थोड़ी सी मदद मिलती हुई नजर आ सकती है। बात कर लेते हैं अब इन प्लेयर्स के टी ट्वेंटी रिकॉर्ड्स की इन 2023। तो रेनेगेड्स के बैटर्स की बात करें तो हेली मैथ्यूज 41 इनिंग्स खेली हैं, 1573 रन बनाए इन्होंने जिसमें आठ फिफ्टीज और दो हंड्रेड शामिल है। एक फेनोमिनल फॉर्म में ये रही है प्लेयर और इन्होंने जम के रन बनाए। अमनप्रीत कौर की बात करें तो 28 इनिंग में 707 रन इनके नाम है और इसके बाद आती है टैमी बोमॉन जो कि 18 इनिंग में 591 रन बना चुकी हैं। इनके बॉलर्स की बात करें तो हेली मैथ्यूज ने वंस अगेन 38 इनिंग्स में पिक किए हैं 57 विकेट्स, जबकि वेयरहैम के नाम है 24 इनिंग में 21 विकेट। सारा कोइट ने लिए हैं दो इनिंग में दो विकेट, जबकि हरमनप्रीत कौर ने एकमात्र इनिंग में बॉलिंग करी है जहां पर एक विकेट इनको मिली थी पिछले गेम में। एडिलेड स्ट्राइकर्स के बैटर्स की बात करें तो वुल्फार्ट 35 इनिंग्स खेली हैं इस साल जिसमें से 1131 रन बनाए हैं, नौ फिफ्टी जिसमें शामिल है। टालिया मैग्रा की बात करें तो 22 इनिंग में 671 रन है इनके नाम और गिब्सन की बात करें तो 19 इनिंग्स में 412 रन बना चुकी हैं। इनके बॉलर्स की बात करें तो Schutt has been the pick of the bowlers, 25 innings में इन्होंने लीग पिक करे हैं 32 विकेट। अमांडा वेलिंगटन की बात करें तो 23 इनिंग में है 29 विकेट्स। एडम्स के नाम है 18 इनिंग में 26 विकेट और डैनियल गिब्सन के नाम है 19 इनिंग्स में 16 विकेट। चलते हैं दोस्तों अब फिर बात कर लेते हैं अपनी बेस टीम की, बिकॉज मोटा मोटा सारे प्लेयर्स के बारे में आपको सब कुछ पता है, पिछले गेम्स के स्कोर कार्ड्स भी आपने देखे हैं। और बेस टीम की तरफ चलें तो विकेट कीपिंग सेक्शन में सबसे पहले प्लेयर्स को जिनको हम पिक करेंगे वो होती हैं जोजी डूली।
यहाँ पर अगर आप देखो जो ऑप्शंस अवेलेबल हैं उसमें डूली एक अच्छी खासी ऑप्शन है, नंबर तीन पर बैटिंग करेंगी। हेड टू हेड गेम्स में अगर आप देखोगे तो नौ इनिंग में 147 रन इनके नाम है और इस वेन्यू पर भी सात इनिंग में 124 रन बना चुकी हैं 25 की एवरेज से। इनके अलावा जो आपके ऑप्शन है वो पैटरसन का है और करशॉ का है, दोनों इतने एक्साइटिंग नहीं लग रहे हैं, तो इसीलिए हम डूली के साथ जाएंगे। यहाँ पर बैटिंग सेक्शन में चलते हैं और यहाँ पर कुछ प्लेयर हैं जो आपकी टीम में हंड्रेड परसेंट रहेंगे। उनमें से नंबर वन पर आती हैं लॉरा वुल्फार्ट, जो कि ओपनिंग करती हैं अपनी टीम के लिए। पिछली सात इनिंग्स अगर आप इनकी देखो तो छह में इन्होंने चालीस रन के ऊपर स्कोर करें। कुल मिलाकर last six head to head outings की बात करें तो 155 रन है इनके नाम, 38.75 का एवरेज। सेकेंड प्लेयर जो आपकी टीम में पक्का रहेंगी वो होंगी एडिलेड स्ट्राइकर्स की ही इनकी फेलो ओपनर केटी मैक, जो कि पिछले गेम में 86 की एक एक्साइटिंग पारी खेलकर आ रही है, जम के रन बनाए और बहुत तेजी से रन बनाए। अगर आप देखो WBBL 2021 ऑनवर्ड्स, अगर आप देखो इस कंपटीशन में तो 32 इनिंग में 949 रन है इनके, जो कि सेकंड हाईएस्ट रन गेटर भी रही है इस टूर्नामेंट की। मैचअप्स थोड़े से हैं इनके डिफिकल्ट वाले, जो इनको थोड़ा सा सावधान रहना पड़ेगा। हरमनप्रीत कौर और हेली मैथ्यूज दोनों ने इनको तीन तीन बारी आउट करा है, तो वो एक चीज है, स्पेशली हेली मैथ्यूज इनके सामने पावर प्ले में बॉलिंग भी करेंगी, तो वो एक मैचअप से इनको थोड़ा सा बच के रहना है। इसके बाद आती है जो थर्ड बैटर हमारी बेस टीम में पक्का रहेंगी, वो की है हरमनप्रीत कौर। बैटिंग करना आएंगी नंबर चार पर, बॉलिंग भी कर रही है और last five head to head outings देखो तो वहां पर 206 रन बनाए हैं, 69 की एवरेज से। बॉलिंग करते हुए भी तीन विकेट इन्होंने पिक करे हैं और पिछले गेम में भी 26 बॉल में इकतीस रन वाली इंपॉर्टेंट पारी खेली और फिर बॉलिंग करने आए तब एक विकेट भी इन्होंने चटकाया था अपनी ओपनिंग गेम में। इसके बाद दोस्तों बात करें तो इनके मैचअप्स भी काफी ठीक ठाक हैं, यहाँ पर रन बनते हुए नजर आने चाहिए। बात करते हैं फाइनल ओपनर की, जो हमारी टीम में फिर से रहेंगी वो है टैमी बोमो। अगेन पिछले गेम में 18 बॉल में 34 की इंपॉर्टेंट पारी खेली। पिछली पांच आउटिंग्स अगर आप इनकी देखो तो एवरेज रहा है 57.25 का, इंपॉर्टेंट है, मैचअप्स इनके फेवर में है। एकमात्र मैचअप जो इनके अगेंस्ट जाता है वो है मेगन शूट के सामने। पिछले चार डिसमिसल जो इनके आए हैं, तीन इसमें से आए हैं मेगन शूट के सामने। तो ये है दोस्तों एक इंपॉर्टेंट मैचअप जो इनको ध्यान में रखना है, अदरवाइज टैमी बोमा फिर से रन बनाने चाहिए। इनके अलावा जो आपके ऑप्शन बचते हैं वहां पर आते हैं वेब आती है, डफिन है, पेना है। इनमें से अगर आपको किसी को भी कंसिडर करना हो तो आप जीएल टीम्स में वेब को कंसिडर कर सकते हो। इन्होंने बॉलिंग भी करी थी पिछली गेम में एक ओवर और बैटिंग में भी नंबर पांच के आसपास ये आनी चाहिए। चलते हैं दोस्तों अब ऑलराउंडर सेक्शन में, तो यहाँ पर नंबर वन पिक रहेंगी टालिया मैग्रा, जो कि बैटिंग करेंगी नंबर तीन पर। पिछले गेम में भी ऑलराउंड परफॉर्मेंस दी थी, उन्नीस बॉल में चौंतीस रन बनाए थे, फिर दो विकेट भी पिक करे थे। और डब्ल्यूपीएल जो वुमेन्स प्रीमियर लीग था इंडिया में, इंडिया का जो आईपीएल है वुमेन्स का, वहां से लेकर अब तक कंसिस्टेंटली रन बनाए इन्होंने। और वहां पर आप देखोगे तो पंद्रह इनिंग में पांच सौ उन्नीस रन बनाए हैं, सैंतालीस का एवरेज रहा है। और ये एकमात्र ऐसे प्लेयर हैं दोस्तों जो कि कंसिस्टेंटली आपको रन और पॉइंट्स देकर जा रही है। एक चीज से इनको जो थोड़ा सा केयरफुल रहना है वो है हेली मैथ्यूज के सामने इनका मैचअप, और ये आउट हुए उनके सामने तीन बारी और एवरेज रहा है केवल 18.7 का।
सेकंड जो दोस्तों है ऑलराउंडर अपनी टीम में पक्का रहेंगी, in fact top captaincy vice captaincy candidate भी रहेंगी, वो है Hayley Matthews. Once again innings को ओपन करेंगी। इनकी लास्ट सेवन परफॉर्मेंसेस देखो तो 481 रन है, 80 के ऊपर का एवरेज है। ऑस्ट्रेलिया के सामने जो मैचेस हुए थे वहां पर भी जम के रन बनाए थे इन्होंने और ऐसा डोमिनेट किया इन्होंने with the bat with the ball कि इस गेम में भी इनके बारे में ज्यादा कुछ कहने की जरूरत नहीं है। ओवरऑल आप अगर देखो इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड तो आठ इनिंग में स्ट्राइकर्स के सामने 93 रन है और 11 विकेट भी इन्होंने पिक करे हैं। तो ये दोस्तों दो ऑलराउंडर्स हैं जो हमारी टीम में पक्का रहेंगे। इनके बाद आपको लगता है कुछ ऑप्शन कंसिडर करने हैं तो वहां पर आती हैं गिब्सन, वहां पर आती हैं बासबी। एडम्स जो इसके पहले परफॉर्मेंस दे रही थी वुमेन्स हंड्रेड में, वो सेम यहाँ पर नहीं नजर आ रहा उनका रोल, ना बैटिंग में ना बॉलिंग में, बिकॉज टीम के पास मल्टीपल ऑप्शन अवेलेबल हैं। इनके अलावा जो एक ऑप्शन है वो है हेवर्ड का, जो कि पिछले गेम में इतना इफेक्टिव नहीं रही थी। देखते हैं क्या इन, इस गेम में इनको सिमिलर ओवर्स मिलते हैं नहीं मिलते हैं। चलते हैं बॉलिंग सेक्शन में और यहाँ पर फिर से कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं जो आपकी टीम में पक्का रहेंगे और तीनों ऐसे प्लेयर्स हैं दोस्तों जो आपको मस्ट have picks हैं। नंबर वन पे आती है मेगन शूट, जो कि पिछले गेम में तीन ओवर करी, एक मेडन दिया, तीन रन कंसीड करे और तीन विकेट भी चटकाए। इनके लास्ट फाइव डब्ल्यू बी बी एल की अगर आप आउटिंग्स देखोगे, जिसमें से कुछ you know knockouts भी शामिल हैं, सोलह विकेट है इनके नाम पे। अगर आप देखो हेड टू हेड गेम्स में तो सोलह इनिंग में सोलह विकेट वहां पर भी पिक करे हैं और रेनेगेड्स के टॉप सेवन को इन्होंने काफी परेशान कराए, तो मेगन शूट आपकी टीम में पक्का होनी चाहिए। इनके बाद आती है मेलबर्न रेनेगेड से लेग स्पिनर जॉर्जिया वेरहैम, जो कि बैटिंग बॉलिंग दोनों के थ्रू आपको कंट्रीब्यूट करके दे सकती हैं। पिछले गेम में भी 16 बॉल में बनाए थे 36 रन और बॉलिंग करते हुए भी विकेट लिया था, वो भी इंपॉर्टेंट विकेट था हैरिस का। अगर आप इनका वेन्यू रिकॉर्ड भी देखोगे तो कुल मिलाकर 11 इनिंग में 10 विकेट है इनके नाम और बैटिंग करते हुए भी 113 रन इन्होंने बनाए हैं। चलते हैं फाइनल प्लेयर की तरफ, जो कि हमारी बेस्ट टीम में रहेंगी, वो है अमांडा वेलिंगटन। अगेन एक लेग स्पिनर है from Adelaide Strikers, head to head games की लीडिंग विकेट टेकर है। सत्रह इनिंग में बाईस विकेट है इनके नाम। पिछले गेम में भी थ्री विकेट पिक करी थी इन्होंने और अच्छे खासे फॉर्म में है, कंसिस्टेंटली विकेट लेकर जा रही। इनके अलावा जो आपके ऑप्शन बनते हैं उनमें आते हैं सारा कॉइट, प्रेस्टविजन, जिन्होंने पहले गेम में अच्छे खासे कंट्रीब्यूट करे थे और अगर बॉलिंग फर्स्ट करती है मेलबर्न रेनेगेड्स तो आप क्या सारा कॉइट या आप जा सकते हो प्रेस्टविज की तरफ भी। इनके अलावा जो आपके ऑप्शन आते हैं वो है मुशांगवे हैं, एक अगेन एक काफी एक्साइटिंग लेग स्पिनर है जो कि जिम्बाब्वे से आती है और एक इंपॉर्टेंट पिक बनेगी। अब सिनेरियो वाइज एनालिसिस करें दोस्तों तो अगर मेलबर्न रेनेगेड्स की बैटिंग फर्स्ट आती है तो उस केस में मुशांगवे ऐसी प्लेयर है जिनको आप पक्का कंसिडर कर सकते हो। अगर आप देखो पिछले गेम में भी दो विकेट इन्होंने पिक करा था और अपनी लास्ट नौ टी ट्वेंटी गेम्स जो खेली हैं उसमें से केवल एक बार विकेटलेस गई है। अगर रेनेगेड्स की बॉलिंग फर्स्ट आती है तो वहां पर सारा कॉइट एक इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी बिकॉज वो रेनेगेड्स की एक कंसिस्टेंट डेथ बॉलर रही है। पिछले गेम में भी इन्होंने दो विकेट पिक करे थे और अगर आप देखो last five head to head outings इनकी तो वहां पर इन्होंने पांच में से चार बारी एटलीस्ट दो विकेट पिक करें। कुल मिलाकर पांच गेम में इनके नाम रहे हैं नौ विकेट, स्ट्राइक रेट रहा है बारह का, मतलब एवरी ट्वेल्व बॉल्स एक विकेट ये पिक करती हैं। तो दोस्तों सारा कोइट एक इंपॉर्टेंट पिक है। इनके अलावा अगर आप चाहो तो प्रेस्टविज की तरफ भी देख सकते हो एज एन ऑप्शन, बॉलिंग करेंगे कुछ ओवर्स और बैटिंग के थ्रू भी कुछ कंट्रीब्यूट करके दे सकती हैं।
चलते हैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी कैंडिडेट्स की तरफ और यहाँ पर दो स्ट्रेट फॉरवर्ड ऑब्वियस चॉइसेस जो आपके सामने रहेंगे वो की होंगी टैलिया मैग्रा एंड वो होंगी हेली मैथ्यूज। दोनों ऑलराउंडर्स हैं, दोनों ऐसे प्लेयर हैं दोस्तों जो बैटिंग बॉलिंग दोनों के थ्रू कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं अपनी रिस्पेक्टिव टीम्स के लिए और आपको मोस्ट अपोनेंट्स के कैप्टन वाइस कैप्टन भी नजर आएंगे। डिफरेंशियल कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करें तो यहाँ पर जो दो प्लेयर्स को हम रेकमेंड करेंगे वो की होंगी एडिलेड स्ट्राइकर्स की ओपनर लॉरा वुल्फार्ट, जो यहाँ पर रन बनाने में फिर से सक्सेसफुल हो सकती हैं, और दूसरी है हरमनप्रीत कौर जो कि अभी बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रही है। बैटिंग के थ्रू तो नंबर चार पर आएंगी, पर अगर इनकी बॉलिंग भी स्पेशली ऐसे विकेट पे जहां पर स्पिनर्स को थोड़ी सी मदद मिलती है तो वहां पर हरमनप्रीत कौर की बॉलिंग भी काफी इंपॉर्टेंट साबित हो सकती है। दोस्तों ये था हमारा प्रीव्यू फॉर दिस गेम. इसके अलावा आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलिएगा, वहां पर आपको टॉस से पहले कुछ इंपॉर्टेंट इंसाइट्स जो कि पिच रिलेटेड होंगे, प्लेयर्स की इंसाइट्स होंगे, वो आपको वहां पर मिल जाएंगी। इस गेम की फाइनल फैंटेसी टीम आपको मिलेगी VUSport app पर ही, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, पिन कमेंट में भी है, उसको ज्वाइन करना मत भूलिएगा। ये नहीं गेम, इसके अलावा जो भी गेम्स होते हैं, चाहे टी टेन गेम्स हो, चाहे वो वुमेन्स गेम्स हो, चाहे वो टेस्ट मैचेस हो, चाहे वो वर्ल्ड कप की गेम्स हो, इन सारे गेम्स के फाइनल फैंटेसी टीम्स आपको VUSport app पर ही मिलती हैं। डाउनलोड करना मत भूलिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, पिन कमेंट में भी हमने रखा हुआ है। जल्द मिलेंगे दोस्तों बाकी सारे गेम्स के फैंटेसी प्रीव्यूज के साथ। इसके अलावा आज ही वर्ल्ड कप का एक मैच भी है जिसका भी स्काउट का जो हमारा प्रीव्यू है वो रेडी है, देखना भूलिएगा मत क्या करती है पाकिस्तान अफगानिस्तान के सामने और क्या वो फिर से जीतेंगी कि नहीं, क्या है हमारे स्काउट्स की टॉप पिक्स, डिफरेंशियल ऑप्शंस और प्लेयर टू अवॉइड। जल्द मिलते हैं नेक्स्ट गेम के फैंटेसी प्रीव्यू के साथ, तब तक के लिए अलविदा।